हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल COOK WITH ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक ऐसी recipe लेके आई हूं जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनके तैयार होने वाली है। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, इवनिंग टाइम में आप इसको चाय के साथ बना के खा सकते हैं और बहुत ही अच्छा बनता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इस recipe के लिए दो बॉयल्ड आलू को मैंने छील के ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो फोक की सहायता से भी इसको अच्छे से मैश कर सकते हैं। अब इसमें यहाँ पे मैंने डाल दिया है स्वादानुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, आधी चम्मच यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च मैंने ऐड कर दिया है इसमें, आधी चम्मच ही भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे धनिया के पत्ते। तो धनिया के पत्ते से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। एक हरी मिर्च यहाँ पे मैं कट करके डाल रही हूँ, तो आप अगर हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और इसमें चटपटा बनाने के लिए मैंने डाल दिया है थोड़े से नींबू के रस और आधी चम्मच के बराबर चाट मसाला। इससे हमारा जो ये आलू का मसाला है ये बहुत ही चटपटा सा बनके तैयार होगा। तो इस तरह से हमें अच्छे से इसको मिक्स करके इसका मसाला तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमारा आलू का मसाला है बिल्कुल ही तैयार हो चुका है। देखने से ही बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा ये लग रहा है। तो चलिए इसको हम साइड करते हैं। और यहाँ पे मैंने ले लिया है ब्रेड। तो यहाँ पे मैंने वाइट ब्रेड लिया है, आप इसकी जगह पे ब्राउन ब्रेड का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक ब्रेड मैं इस तरह से उठा के प्लेट में रख लूँगी और इसके ऊपर हम लगा देंगे धनिया के चटनी। तो धनिया के चटनी के जगह पे आप शेजवान सॉस या केचप, जो भी मेयोनीज कुछ भी लगा सकते हैं जो आपके बच्चों को पसंद हो या आपको पसंद हो। तो इस तरह से सारे ब्रेड पे अच्छे से स्प्रेड कर देना है। अब इसके ऊपर जो हमने आलू का मसाला तैयार किया था उसको डाल देना है और इस तरह से उसको दबाते हुए अच्छे से पूरे ब्रेड के ऊपर हमें इसको फैला देना है, कहीं भी छोड़ना नहीं है। उसके बाद हाथों से अच्छे से इसको हम दबा देंगे ताकि जो आगे का प्रोसेस करें तो आलू बिल्कुल भी ना निकले। तो इस तरह से हाथों से अच्छे से इसको दबा के तैयार कर लेना है। तो चलिए इसको मैं साइड में कर देती हूँ और एक और मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये मैं केचप से बनाऊँगी ताकि बच्चों को जो है केचप बहुत पसंद आते हैं, तो इस तरह से केचप वाला भी मैं बना के आपको दिखा देती हूँ। तो इसके ऊपर भी हमने केचप अच्छे से फैला दिया है और अब हमने डाल दिया इसके ऊपर आलू का मसाला और अच्छे से हाथों से दबा दिया है। और अब हम क्या करेंगे तो इसको इस तरह से जो है चौड़ाई में हमें काटना है, लंबाई में नहीं काटना है, बहुत बड़ा बड़ा स्ट्रिप बन जाएगा। इस तरह से इसको हमें स्ट्रिप में कट कर लेना है। तो ये ब्रेड लंबा वाला था तो मैंने एक ब्रेड का चार स्ट्रिप बनाया है और एक जो थोड़ा छोटा ब्रेड आता है तो उसका आप तीन जो है ये बना के तैयार कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छा ये लग रहा है देखने में, एकदम स्ट्रिप जैसा, जैसे हम स्ट्रिप बनाते हैं ना आलू के उसी तरह से ये बिल्कुल लग रहा है। तो इसी तरह से सारे हमें कट करके तैयार कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सारे ब्रेड का बना के तैयार कर लिया है। तो जितना आप बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने एक कच्चा आलू को ग्रेट करके पानी में डाल दिया था, जिससे कि ये काला ना हो। तो इसको हमें जो सबसे पतला वाला ग्रेटर होता है ना, उससे ग्रेट करना है। और अब इसका अच्छे से पानी निकाल के और हमें दूसरे बॉल में इसको निकाल के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको ले लिया। इसमें मैंने डाल दिया है स्वादानुसार नमक, आधी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इसी के साथ हल्दी पाउडर थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया है। और अब इसमें दो चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चावल का आटा। आप चाहें तो इसके जगह पे मैदा भी ले सकते हैं और इसको हमें पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से इसको हमें अच्छे से ये देखिए मिक्स करते हुए तैयार कर लेना है। और अब इसमें मैं डाल दूँगी एक टेबल स्पून गेहूँ का आटा। तो यहाँ पे मैंने चावल का आटा इसलिए लिया है ताकि जो हम recipe बनाएंगे ना वो थोड़ा क्रिस्पी बन के तैयार होता है और गेहूं के आटे डालने से इसमें लचीलापन आता है। तो अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए इसे हमें एक घोल तैयार कर लेना है। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे जिससे कि इसमें गुठलियाँ भी ना हो और कंसिस्टेंसी भी इसकी ठीक रहे। तो इस तरह से ये देखिए अच्छे से हमें इसको मिक्स कर लेना है। अब इसमें हम डाल देंगे धनिया के पत्ते। आप धनिया के पत्ते के जगह पे करी पत्ता का भी यूज कर सकते हैं, उसको भी इस तरह से बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। और अब इसको हमें एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए। तो चलिए इधर इसको हम रख देते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा लिया है और इसमें मैंने ऑयल गरम करने के लिए छोड़ दिया है। ऑयल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। अब एक एक ब्रेड का जो पीस है उसको हम इस तरह से उठाते हुए और इसमें डिप कर देंगे जो हमने बेसन का घोल तैयार किया था, और फिर इसको हमें ऑयल में डालते जाना है। तो ये याद रखिए कि ऑयल जो है बहुत ही ज़्यादा गर्म होना चाहिए और हाई फ्लेम पर ही इसको हमें पकाना है। तो इस तरह से आप हाथ से भी डाल सकते हैं या फिर स्पून की मदद से भी डाल सकते हैं। तो स्पून से ये टूट जाता है। अगर आपने वाइट ब्रेड का यूज किया है, जो ताज़ा ब्रेड है, तो बहुत जल्दी वो टूटने लगते हैं और हाथों से बहुत ही आसानी से ये डिप हो जाता है। तो अब इसे हम पलट लेंगे। तो एक बार में जितना आए उतना आप इसमें डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमें इसको पलट लेना है और याद रखिए फ्लेम मीडियम टू हाई ही होना चाहिए। लो फ्लेम पर बिल्कुल ना पकाएं, क्योंकि ब्रेड जो होता है ना, अगर आप लो फ्लेम पे पकाएंगे तो बहुत ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इस तरह से हमें इसको पलटते हुए दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए आप देखने से ही बहुत ही क्रिस्पी करारी सी ये लग रही होगी। तो चलिए अब इससे ज़्यादा इसको हमें नहीं पकाना है, अब इसको हम निकाल लेंगे, क्योंकि जब हम निकालते हैं ना फिर भी ये जो है अपने गरम में ही पकने, पकता रहता है, तो डार्क हो जाता है इसका कलर। तो बस इस तरह से हमें इसको निकाल लेना है। और सेम यहाँ पे मैंने सारा निकाल के टिश्यू पेपर पे रख दिया है, जिससे कि इसका, इसका एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब हो जाए। अब हम दूसरे बार भी इसी तरह से डाल देंगे जितना भी हमारे पास ब्रेड है या जितना आप नाश्ता बनाना चाहते हैं। और जब हमने ब्रेड में आलू लगा के रखा था ना, उसी स्टेज पे आप उसको जब कट करने के बाद फ्रिज में रख लें और जब पार्टी टाइम हो या शाम में इवनिंग टाइम में बनाने का हो या सुबह सुबह बच्चों के लंच के लिए बनाना हो तो बस आपको केवल फ्राई करना है और जो है पहले से प्रिपेयर रहता है तो बहुत ही आसानी हो जाती है हमें कुछ भी बनाने में। तो चलिए इसको भी मैंने इसी तरह से अच्छे से पका लिया है दोनों साइड से और इसको भी हम निकाल लेंगे। तो अब यहाँ पे मैंने इसको प्लेट कर लिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी सा बनके ये तैयार हुआ है। आप इसको केचप के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और बच्चों को तो यकीन मानिए बहुत ही पसंद आता है। और बारिश का महीना है, बारिश होता रहे और इस तरह की पकौड़ी मिल जाए तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं किसी नए recipe के साथ, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी।